हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल Number 1classes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए खास नोटिस लेकर आए हैं। ये नोटिस उन छात्रों के लिए है जो बिहार से पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, अर्थात वैसे छात्र जो डिप्लोमा एसबीटी बिहार से कर रहे हैं, उन छात्रों के लिए एक खास नोटिस लेकर आया हूं। सो, जैसा कि आज हम जानते हैं कि आज दिनांक 22 जुलाई 2021 है। सो, 22 जुलाई 2021 को एसबीटी बिहार ने एक खास नोटिस को जारी किया है। ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों। 22 जुलाई 2021 को एसबीटी बिहार ने एक खास नोटिस को जारी किया है। उस नोटिस को आपके सामने रखने जा रहा हूं। सो, बहुत सारे छात्र ये कमेंट कर रहे थे कि सर आखिर एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि बहुत सारा यूट्यूबर और बहुत सारा जो है लोग जो है गलत मैसेज को व्हाट्सएप पर और बहुत सारा सोशल मीडिया पर जो है फैला रहे थे कि एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, ऐसा करके जो है अपना ओपिनियन को दे रहे थे। लेकिन एसबीटी बिहार ने आज जो है सारा डॉट को क्लियर कर दिया है। सो, सबसे पहले मैं आपको नोटिस को पढ़कर सुनाऊंगा, उसके बाद जो है हम आपको कुछ नोटिस का सारांश को बताऊंगा ताकि आपको किसी प्रकार का डॉट या किसी प्रकार का क्वेश्चन आपके मन में नहीं बना रहने पाए। सो नोटिस जो है इस तरह से है जो कि एसबीटी बिहार ने जो है निकाला है। 22 जुलाई 2021 का नोटिस है। जिन छात्र छात्राओं को डाउट है, बहुत सारे छात्र जो है पिछले वीडियो पर जो मैंने वीडियो को बनाया था कि सिलेबस को कंप्लीट किया जाए, ऐसे करके एसबीटी बिहार जो है नोटिस को निकाले थे। बहुत सारा छात्र छात्रा जो है उस वीडियो पर जो है कमेंट किए हैं कि सर आप जो है गलत नोटिस को जो है हम लोग के बीच में जो है लेकर आए हैं, लेकिन वो 100% जो है सही था। इसलिए सही था कि आज एसबीटी बिहार ने एक और नोटिस को निकाला है। अगर आप उस नोटिस को और इस नोटिस को अगर आप कंपेयर कीजिएगा तो उसमें आपको किसी प्रकार का जो है डाउट नहीं रहेगा। तो फिर से मैं कह देता हूं, सारा नोटिस जो कोई भी मैं यहां पर बताता हूं, सारा का सारा नोटिस एसबीटी बिहार के द्वारा ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा जो एसबीटी बिहार जो रिलीज करता है वही नोटिस को मैं यहां पर बताता हूं। अपने तरफ से कोई भी नोटिस को नहीं बताता हूं जिसके वजह से छात्रों को कठिनाई का सामना करना पड़े। सो नोटिस हम पढ़ते हैं। राज्य प्रावैधिक शिक्षा पार्षद बिहार पटना, दिनांक 22 जुलाई 2021 को, और जो है जो नोटिस निकाले हैं उनका नाम है श्रीमती ललिता सिंह, उप परीक्षक नियंत्रण, राज्य प्रावैधिक शिक्षा परिषद बिहार पटना। यहाँ पर जो नोटिस जो निकालता है एग्जाम से संबंधित, ज़्यादातर जो है कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन जो है निकालते हैं, ठीक है। ज़्यादातर आप नोटिस को देखिएगा तो यहाँ पर जो है असिस्टेंट कंट्रोलर एग्जामिनेशन जो है, जिनका नाम है श्रीमती ललिता सिंह, उन्होंने जो है नोटिस को निकाला है। सेवा में प्राचार्य सभी राजकीय पॉलिटेक्निक, महिला पॉलिटेक्निक, निजी पॉलिटेक्निक संस्थान। अर्थात ये जो नोटिस है सारा सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज के लिए, सारा महिला पॉलिटेक्निक कॉलेज के लिए, सारा प्राइवेट कॉलेज के लिए, चाहे वो महिला हो चाहे वो किसी तरह का जो है पॉलिटेक्निक कॉलेज हो, सभी के लिए है। ध्यान से समझिएगा मेरे प्रिय छात्रों, महिला पॉलिटेक्निक और जो है आपका हो गया सभी राजकीय पॉलिटेक्निक, सभी निजी पॉलिटेक्निक संस्थान अर्थात प्राइवेट कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज, सभी के लिए नोटिस है। और विषय में लिखा हुआ है डिप्लोमा फर्स्ट सेमेस्टर, ब्रैकेट में लिखा हुआ न्यू, हम इसको जो है स्क्रीनशॉट भी हम आपको यहाँ पर जो है शो कर देंगे। न्यू जो कि 2020 में एडमिशन लिए हैं, ऑड में है, फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर का बैकलॉग जो कि 2021 में एग्जाम लिखेंगे, इवन सेमेस्टर, ठीक है। उसके बाद diploma exam 2021 semester third later entry या backlog, fifth semester backlog, diploma old या न्यू सिलेबस फोर्थ, और यहाँ पर जो है इवन सेमेस्टर या odd semester new new syllabus का होंगे, फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जाम, सबका एग्जाम जो है सितंबर महीना के 2021 में आयोजन के संबंध में। अब ध्यान से समझिएगा, नोटिस है महाशय उपयुक्त विषयक निमांकित सभी सेमेस्टर के डिप्लोमा परीक्षा 20 नौ 2021 से ऑफलाइन मोड में संभावित है। परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम बाद में घोषित किया जाएगा। अतः आपसे अनुरोध है कि इस आशय की सूचना अपने स्तर से सभी छात्र छात्राओं को अवगत कराने का कृपा प्रदान करें। विश्वास भजन और यहाँ पर जो है उप परीक्षक नियंत्रण का जो है सिग्नेचर किया हुआ है। देखिए ये नोटिस में जो है क्या लिखा हुआ है, इसको जो हम सारांश को आपको बताते हैं। जो भी पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, चाहे आप जिस सेमेस्टर में हो, चाहे आपका बैकलॉग है, सारा एग्जाम जो है एसबीटी बिहार का, जो कि bihar polytechnic बहुत सारे लोग कहते हैं, bihar polytechnic का जो एग्जाम होगा वो 20 सितंबर 2021 से ऑफलाइन में संभावना किया गया है। ध्यान से समझिएगा मेरे प्रिय छात्रों, अर्थात आपका फाइनल एग्जाम कब होगा, किस जो है जो फाइनल एग्जाम की जो संभावना है वो कब दिया गया है, 20 सितंबर 2021। अब यहां पर सवाल उठता है छात्रों के मन में, बहुत सारे छात्र जो है, बहुत सारे यूट्यूबर, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता हूं क्योंकि आप जो है बहुत अभी तक जो है छात्रों के साथ गलत कर रहे हैं और ये गलत है। बहुत सारे यूट्यूबर जो है ऐसा बोलते हैं कि मैं पीआईएल दौर कर, दायर कर दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, यहाँ केस करूंगा, फलाना जगह जाऊंगा, पटना जाऊंगा, दिल्ली जाऊंगा, कुछ भी कर लीजिए।
आप छात्रों को सीधा सीधा ये बताइए कि एग्जाम होगा, क्योंकि मैं शुरू से यही बात बोल रहा हूं कि एग्जाम होगा। देखिए मेरे प्रिय छात्रों, 20 सितंबर 2021 से आपको एग्जाम का, जो कि ऑफलाइन एग्जाम होने की संभावना का जो है एसबीटी जो है आपको नोटिस निकाला है। अब यहाँ बात बनता है कि कोरोना का वेव अगर आएगा तब, तो थर्ड वेव आवे या ना आवे, आपको पढ़ाई जारी रखना है। पिछले बार क्यों जो है रिजल्ट जो है खराब आया था, मैं फिर से जो है बातों को रिपीट करना चाहता हूं। पिछले बार क्यों रिजल्ट खराब आया था? क्योंकि छात्र और छात्राएं यही चक्कर में थे कि हमको प्रमोट कर दिया जाएगा, कोरोना का वेव आएगा जिसके वजह से एग्जाम नहीं होगा। और जनवरी और फरवरी में एग्जाम हो गया था, अभी तुरंत हुआ था ना जनवरी और फरवरी 2021 में, जिसका भी रिजल्ट आया था, कितना खराब रिजल्ट आया था। फिर से मैं छात्रों को चेतावनी देना चाहता हूं, आप कभी भी उन यूट्यूबर के फेरा में मत पड़िएगा जो आपको बार-बार पढ़ने से रोकता है, जो आपको बोलेगा हम प्रमोट करवाएंगे, हम आपको पीआईएल दायर करवाएंगे, हम आपको ये करवा देंगे, वो करिए वो करिए। नहीं मेरे प्रिय छात्रों, आप पढ़ाई को जारी रखिए, क्योंकि एग्जाम होवे चाहे ना होवे वो अलग बात है, लेकिन एग्जाम तो होने के लिए जो है अभी एसबीटी नोटिस निकाल दिया है। अगर मान लीजिए एग्जाम हो जाएगा, आप उनके चक्कर में रहिएगा, पीआईएल के चक्कर में और केस करने के चक्कर में, और जो है थर्ड वेव का इंतजार कीजिएगा और पढ़ाई नहीं कीजिएगा और एग्जाम हो जाएगा तो क्या कीजिएगा? सोच के देखिए क्या कीजिएगा, फेल होइएगा। इसलिए फिर से मैं आपको हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहता हूं कि आप जो है पढ़ाई कीजिए, 100% जो है आप पढ़ाई कीजिए। एग्जाम जो है 20 सितंबर 2021 से होने का जो संभावना है और जो पूरा जो डिटेल है एसबीटी बिहार जो है बोला कि हम अगले जो है लेटर में हम इसको शेड्यूल को भी जो है हम जारी करेंगे। अब आपके मन में सवाल उठता है कि फॉर्म का कब भराएगा, इसका डेट कब आएगा। तो इसका डेट जो है ऑलरेडी आ चुका है, इसका भी वीडियो जो है एक सेपरेट मैं बनाऊंगा, उसमें जो है मैं आपको डेट के बारे में सारा जानकारी दे दूंगा, कब तक आपको फॉर्म भरना है विदाउट फाइन और फाइन के साथ जो है कब तक लास्ट डेट है, ये सारा जानकारी मैं आपको वीडियो के माध्यम से एक और वीडियो जो है मैं बनाऊंगा, उसमें जो है आपको सारा जानकारी मिल जाएगा। फिर से मैं कहना चाहता हूँ, एसबीटी बिहार का ये नोटिस है, हम आपको जो है शेयर भी कर देंगे, हम जो है स्क्रीनशॉट भी डाल देंगे। आप इस लेटर को पढ़िए, इसमें जो है एसबीटी बिहार खुलकर जो है बोल दिया है कि 20 सितंबर 2021 से हम आपको एग्ज़ाम लेने के लिए हम मूड में हैं, और वो भी ऑफलाइन, ऑनलाइन नहीं। ध्यान रखिएगा, सेंटर पर जाके आपको एग्ज़ाम लिखना है, चाहे जो भी सेंटर हो, होम सेंटर हो, चाहे जो भी सेंटर हो, लेकिन सेंटर पर जाकर ऑफलाइन एग्ज़ाम लिखना है।
पिछला वीडियो में बहुत सारे जो है यूट्यूबर, बहुत सारे छात्र छात्रा ऐसे मैसेज कर रहे थे, सर हम आपसे पढ़े हैं, अप्लाइड मैथ हम आपसे पढ़े हैं सर, हम पास भी हो गए हैं सर, हम आपको बहुत मानते हैं सर, लेकिन ऐसा गलत नोटिस मत निकालिए। मैं छात्रों के लिए इतना मेहनत करता हूँ, जो एसबीटी बिहार नोटिस निकालता उसी को मैं लाता हूँ, फिर भी आप लोग मुझ पर ब्लेम करते हैं। उन यूट्यूबर के चक्कर में और उन लोगों के चक्कर में नहीं रहिए जो आपका लाइफ को बर्बाद कर देगा, जो आपको जो है पढ़ने से रोकता है, उस बातों पर जो है आप कभी भी भरोसा मत कीजिए। पढ़ लीजिएगा तो हर्जा हो जाएगा क्या, बोलिए हमसे? पढ़ लीजिएगा तो हर्जा तो नहीं होगा। अगर आप पढ़ाई कीजिएगा, होवे चाहे ना होवे, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आएगा तो क्वेश्चन को तो आप सोल्व कीजिएगा ना जी। कि ये बोल के आप निकल जाएगा कि हमको लॉकडाउन लग गया था, हमको जो है थर्ड वेव आ गया था तो हमको प्रमोशन प्रमोट कर दिया गया था, जिस जिसके वजह से हम इस क्वेश्चन को नहीं पढ़े हैं, छोड़ दीजिए, हमको नौकरी दे दीजिए, ऐसे होगा क्या? नहीं ना। तो जो आपको पढ़ना है वो पढ़ लीजिए, एग्जाम होवे चाहे ना होवे, सेकेंडरी चीज़ है, लेकिन आपको पढ़ाई करना जरूरी है। ये जो है मैं नोटिस के माध्यम से फिर से आपको कहना चाहता हूँ, एग्जाम की तैयारी में भिड़ जाइए, मात्र आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है। और एसबीटी बिहार जो है फॉर्म भरने से संबंधित भी लेटर को निकाला है, उसको हम अगले वीडियो लेक्चर में चर्चा करेंगे। किसी प्रकार का दिक्कत है, परेशानी है, आप हमसे बात कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।